हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं Christmas स्पेशल plumcake. तो चलिए फिर इसे हम बनाना स्टार्ट करते हैं, जिसे बनाना बहुत आसान है और इसे खाने में बहुत अच्छा लगता है। इसके लिए हमें चाहिए 1 cup orange juice और हम इसमें डालेंगे सारे ड्राई फ्रूट्स। मैंने यहाँ पे कीवी लिया है 1/4 कप, इसको हम डाल देंगे। ये cherry है, ये भी 1/4 कप है, इसको भी हम इसमें डालेंगे। और यहाँ पे मैंने ब्लैक और ब्राउन किशमिश एक साथ ही ले लिया है, आप चाहें तो अलग-अलग ले सकते हैं। और यहाँ पे मैं dates ले रही हूँ, सबकी एक क्वांटिटी में मैंने लिया हुआ है। ये काजू है, बादाम को मैंने कट कर लिया है रफली ऐसे ही। और ये है हमारा tutti frutti, बच्चों का फेवरेट। हम इसको डाल के अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। और फिर हम इसमें साथ में ही डालेंगे 1 टीस्पून सिनेमन पाउडर। और यहाँ पे मैंने जायफल नटमेग ले लिया, उसे कद्दूकस कर लिया हूँ, लगभग आधा चम्मच, हाफ स्पून। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब इसको भी अच्छे से हम मिक्स कर देंगे ऊपर नीचे करके। और फिर इसे, फिर इसे हम ढक करके रख देंगे 3 से 4 घंटे के लिए, या आप इसे रात भर भी रख सकते हैं। यहाँ पे हम लेंगे 3/4 कप चीनी और इसे तेज़ आंच पे ही हम पका लेंगे। जल्दी से ये मेल्ट हो जाता है। देखिए ये मेल्ट होके कैरमलाइज होना स्टार्ट हो गया है, हो भी गया है। अब हम इसमें हाफ कप डालेंगे पानी और इसे बहुत धीरे धीरे डालना है, दूर से सावधानी से डालना है, चाहे तो गैस बंद भी कर सकते हो आप। इसमें थोड़ा थोड़ा करके बस इसे दो, एक मिनट के लिए बॉयल कर लेना है, फिर इसे गैस बंद कर देना है और इसे कम्प्लीटली ठंडा होने के लिए हमें एक साइड रख देना है। अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ 1/4 कप दूध, 1/4 कप वेजिटेबल oil और 1 टीस्पून हम ले रहे हैं यहाँ पे vannila essence. इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम लेंगे अपने ड्राई Ingredients. तो यहाँ पे मैंने लिया है 1 कप मैदा और 1 teaspoon baking powder, 1/4 teaspoon baking soda और 4 टेबल स्पून मैंने लिया है यहाँ पे milk पाउडर। इसको अच्छे से हम सीव कर लेंगे, छान लेते हैं। अब हम इसे मिलाएंगे अच्छे से कट एंड फोल्ड मेथड में। फिर इसमें हमारे सोक किए हुए ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे इसमें हम, और इसे भी मिला लेंगे हम साथ में जो हमने कैरमलाइज शुगर रेडी किया है उसको ऐड करके। उसको हम एक साथ नहीं मिलाएंगे, थोड़ा-थोड़ा करके ही हम मिलाएंगे जितनी ज़रूरत होगी।
अभी हमारा अच्छा सा बैटर बिल्कुल रेडी हो गया है। तो यहाँ पे मैंने पहले से ही cake टिन को रेडी किया था, तेल लगा करके इसमें अब बेकिंग पेपर लगा के हम इसमें इसको शिफ्ट कर देंगे और इसको अच्छे से टैप भी कर लेना है हमें, जिससे इसके बबल्स निकल जाए। और ऊपर से गार्निश कर देंगे ब्लैक रेजिन किशमिश, साथ में काजू और कुछ tutti frutti. इसे मैं ओवन में बेक कर रही हूँ, प्री हीट ओवन में 180 डिग्री पे 45 मिनट के लिए मैं सेट कर रही हूँ यहाँ पे। आप बीच में एक बार चेक कर लीजिएगा, मैं इसे बीच में एक बार चेक करूँगी। आफ्टर 45 मिनट देखिए ये अच्छे से पक गया है। ये बिल्कुल जला हुआ नहीं है, बस वो कैरमलाइज शुगर रहता है, इसीलिए कलर ऐसा लगता है ये, और बहुत ही यमी cake बनता है ये। तो ये आपका plumcake बनकर रेडी है। बस अब हम इसे कट करेंगे और इन्जॉय करेंगे। Thank you.